स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube channel invest adda में। दोस्तों लोग बैंक एफ डी में सालों तक अपने पैसे को निवेश करते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि बैंक एफ डी में भी आप सालों तक पैसे निवेश करने के बाद कोई ज्यादा बेनिफिट हासिल नहीं कर पाते हैं। अगर आपका टारगेट है आज पैसे निवेश करने का और आप चाहते हैं कि आपको कोई ऐसा फंड मिले जिसमें आप निवेश करके एक बड़ा फंड बना पाएं और बैंक एफ डी के मुकाबले आपको रिटर्न भी काफी बेहतर मिल पाए, तो दोस्तों इस वक्त Mutual Funds के अंदर लमसम निवेश करना काफी जबरदस्त ऑप्शन आपके लिए हो सकता है, क्योंकि बैंक एफ डी में सात साढ़े सात परसेंट ब्याज दर के हिसाब से दो ढाई लाख रुपए भी निवेश करते हैं और आपका टारगेट अगले दस बारह साल पैसे निवेश करने का है, तब भी आप कोई ज्यादा बड़ा फंड नहीं बना पाते हैं, क्योंकि इससे ज्यादा इन्फ्लेशन रेट यानी कि महंगाई दर बढ़ जाती है और आप जब अपने पैसे को वापस लेते हैं तो आप महंगाई को भी बीट नहीं कर पाते। यही वजह है कि Mutual Funds के अंदर आपको कंपाउंड रिटर्न मिलता है। यहाँ पर आप महंगाई को भी आसानी के साथ बीट कर सकते हैं और अगर आपका टारगेट एक बड़े फंड बनाने का है तो उस टारगेट को भी आप काफी जल्दी और आसानी के साथ पूरा कर सकते हैं। अगर आपके पास ढाई लाख रुपए का फंड है और आप चाहते हैं कि उसे आपको निवेश करना है और आप किसी ऐसे फंड में पैसे को निवेश करना चाहते हैं जहां पर आपको बेहतरीन रिटर्न मिल पाए और अगले कुछ सालों में अगर आपको एक करोड़ रुपए फंड की जरूरत है, तो क्या आप आज भी Mutual Funds के अंदर पैसे को निवेश करके अपने एक करोड़ रुपए फंड बनाने के टारगेट को पूरा कर सकते हैं। तो दोस्तों आज हम आपके लिए एक ऐसा ही जबरदस्त फंड लेकर आए हैं जिसके अंदर आप Tata में पैसे को निवेश करते हैं इस Mutual Fund plan के अंदर ढाई लाख रुपए, तो अगले कुछ सालों के बाद आपके पास भी एक करोड़ तेरह लाख रुपए का फंड होगा। बस इसके लिए आपको ये देखना है कि जिस फंड में आप पैसे को निवेश कर रहे हैं उसका पोर्टफोलियो कैसा है या फिर मार्केट के अंदर आने वाले टाइम में आपको कैसी ग्रोथ मिल सकती है। दोस्तों अगर आपने अब से दस साल पहले Mutual Fund plan के अंदर पैसे को निवेश किया होता तो आज आपके पास एक बड़ा फंड होता, क्योंकि पिछले दस साल से Mutual Funds के अंदर लगातार कंपाउंड रिटर्न बहुत सारे फंडों ने तीस परसेंट से ज्यादा भी दिया है और पिछले एक साल में कुछ ऐसे Mutual Fund plan है जिनका रिटर्न हंड्रेड परसेंट से भी ज्यादा है। तो आप सोच सकते हैं कि अगर आप आज भी पैसा निवेश करते हैं Mutual Funds के अंदर बेहतरीन फंड में, तो यहाँ पर लमसम आप पैसे निवेश करके अपने एक बड़े फंड बनाने के टारगेट को आसानी के साथ पूरा कर सकते हैं। Mutual Funds के अंदर शॉर्ट टाइम में भले ही थोड़ा बहुत आपको करेक्शन मिल जाए, लेकिन अगर आपका टारगेट लॉन्ग टाइम पैसे निवेश करने का है तो फिर यहाँ से आप जबरदस्त बेनिफिट हासिल कर पाते हैं। एक ऐसा ही फंड है Tata का जिसकी आज बात करेंगे और देखेंगे कि इस फंड में कैसे आप ढाई लाख रुपए निवेश करके भी एक करोड़ तेरह लाख रुपए का फंड अगले कुछ सालों में तैयार कर सकते हैं। उससे पहले आपसे जरूर रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो दोस्तों Tata के जिस फंड की हम बात कर रहे हैं यह Tata का mid cap growth fund direct plan growth. Mid cap sector का ये ऐसा Mutual Fund plan है जिसने लगातार जबरदस्त रिटर्न दिया है। दोस्तों अगर हम पिछले दो तीन साल की बात कर लें और रिटर्न चेक करें Mutual Funds स्कीम का, तो सबसे बेहतरीन रिटर्न अगर आपको कहीं मिला है तो वो मिड कैप कैटेगरी के Mutual Fund plan के अंदर ही मिला है। यहाँ पर जबरदस्त फंड है ये जिन्होंने लगातार काफी जबरदस्त रिटर्न दिया है और उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि फंड के अंदर पोर्टफोलियो में जो कंपनी है उन्होंने लगातार हमें काफी जबरदस्त रिटर्न दिया है। यही वजह है कि अगर आप आज भी Mutual Funds के अंदर लमसम पैसा निवेश करते हैं इस बेहतरीन फंड में तो आप भी एक बेहतरीन प्रॉफिट कमा सकते हैं। फंड का एनुअलाइज रिटर्न इक्कीस पॉइंट आठ चार परसेंट से ज्यादा है, जबकि अगर पिछले पांच साल की बात करें तो फंड ने अट्ठाईस पॉइंट दो नौ परसेंट, लास्ट थ्री ईयर में दोस्तों छब्बीस पॉइंट ज़ीरो दो परसेंट, लास्ट वन ईयर में फंड का रिटर्न जबरदस्त तिरेपन परसेंट और लास्ट सिक्स मंथ में भी फंड ने इक्कीस पॉइंट आठ छह परसेंट का रिटर्न दिया है। अब आप देखेंगे कि यहाँ पर अगर आपको इक्कीस परसेंट का ही रिटर्न इस बेहतरीन फंड के अंदर मिल जाता है, यहाँ पर अगर आप सिर्फ ढाई लाख रुपए छह साल के लिए डालते हैं इस फंड के अंदर तो दोस्तों यहाँ पर इसमें रिटर्न ही आपको पांच लाख चौंतीस हजार छह सौ सात रुपए का मिल जाएगा, जबकि इस ढाई लाख रुपए की वैल्यू छह साल में बढ़कर आपके पास लगभग सात लाख चौरासी हजार छह सौ सात रुपए की होगी। लेकिन अगर आप पैसे को निवेश करते हैं बारह साल तक तो यहाँ पर बारह साल में इस ढाई लाख रुपए से आप चौबीस लाख बासठ हजार चार सौ तैंतीस रुपए का एक बड़ा फंड बना सकते हैं। इसमें रिटर्न बाईस लाख बारह हजार रुपए तक आपको मिल जाएगा। लेकिन अगर आपका टारगेट एक करोड़ रुपए फंड बनाने का है तो यहाँ पर इस फंड में अगर आप सिर्फ बीस साल तक इस ढाई लाख रुपए को निवेश करते हैं तो इसमें रिटर्न ही आपको एक करोड़ दस लाख चौसठ हजार आठ सौ चौदह रुपए का मिलेगा, यानी कि कुल मिलाकर बीस साल में आपके पास एक करोड़ तेरह लाख चौदह हजार आठ सौ चौदह रुपए का एक बड़ा फंड होगा। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि इस फंड का जो पोर्टफोलियो है दोस्तों वो काफी स्ट्रांग है, जिसकी वजह से इस फंड ने लगातार जो रिटर्न है वो हमें काफी जबरदस्त दिया है। यहाँ पर कुल मिलाकर हैं तिरसठ यानी कि तिरसठ कंपनी, और दोस्तों ये मिड कैप कैटेगरी की ऐसी कंपनी है जिनके अंदर लगातार एक शानदार ग्रोथ मिली है पिछले कुछ सालों में, और इन कंपनियों के अंदर आपको आने वाले टाइम में भी एक बेहतरीन ग्रोथ मिल सकती है। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि कंपनी की बैलेंस शीट बहुत स्ट्रांग है, कंपनी के फंडामेंटल स्ट्रांग है, कंपनी ने क्वार्टर दर क्वार्टर बेहतरीन रिजल्ट दिए हैं, जिसकी वजह से यहाँ पर लगातार इन स्टॉकों ने रिटर्न काफी जबरदस्त दिया है। इसमें चाहे से हम कमिंग्स इंडिया की बात कर लें, एल के एम लेव की बात कर लें, Aurobindo pharma, Thermax, Uno Minda, Bharat electronics, Bharat heavy electrical, J S W infra, Godrej consumer, Kajaria ceramic, यानी कि दोस्तों ये ऐसी कंपनी है जिनके अंदर आपको आने वाले टाइम में भी एक बेहतरीन ग्रोथ मिल सकती है, जिसका फायदा आप आज भी इस Mutual Funds के अंदर पैसे को निवेश करके उठा सकते हैं। जबकि यहाँ पर अगर हम इक्विटी सेक्टर लोकेशन की भी बात कर लेते हैं तो चाहे से हम कैपिटल सेक्टर की बात करें, कंस्ट्रक्शन की बात कर लें, health care sector, other sector की कंपनी या फिर फाइनेंशियल सेक्टर की, यानी कि जितने भी बेहतरीन सेक्टर हैं फंड के ज्यादातर पैसे को उन्हीं सेक्टरों में निवेश किया गया है जिसमें आपको बेहतरीन ग्रोथ मिल सकती है। यही वजह है दोस्तों अब तक भी इस फंड ने काफी रिटर्न जबरदस्त दिया है और आने वाले टाइम में भी इस फंड के अंदर हमें एक बेहतरीन ग्रोथ मिल सकती है। और दोस्तों फंड का ई यू एम चार हजार एक सौ तिरानवे करोड़ रुपए है, यानी कि इतने पैसे लोगों ने इस फंड के अंदर अभी तक निवेश किए हैं। इसमें एस I P के थ्रू भी निवेश आया है, लमसम और एस डब्ल्यू पी ऑप्शन में भी। और दोस्तों फंड की रेटिंग शानदार थ्री है, जबकि एन ए वी का प्राइस अभी चार सौ चौरासी यानी कि चार सौ चौरासी रुपए। अगर आप लमसम पैसा निवेश करते हैं Mutual Funds के अंदर तो आपको ये पता होना चाहिए कि आपको यहाँ पर कैसे प्रॉफिट होता है। तो दोस्तों जो भी आप लमसम पैसा निवेश करते हैं आपको करंट एन ए वी के प्राइस से यूनिट मिल जाती है और डेली बेसिस पर आप इस एन ए वी के प्राइस को ट्रैक कर सकते हैं कि आपको कितना प्रॉफिट हुआ या फिर कितना लॉस हुआ। फंड के अंदर अगर आप कम से कम पैसा निवेश करना चाहते हैं तो आप पाँच हजार रुपये तक भी निवेश कर सकते हैं। दोस्तों फंड के अंदर अगर आपको रिस्क को चेक करना है तो ऑप्शन मिलता है आपको बीटा, जो कि रिस्क को रिप्रेजेंट करता है। अगर आप बीटा चेक करेंगे फंड का तो आपको ये पता होना चाहिए कि अगर फंड का बीटा एक से कम होता है तभी फंड के अंदर कम रिस्क के साथ हमें प्रॉफिट काफी बेहतर मिला होता है। और इस फंड का बीटा है ज़ीरो पॉइंट एट सेवन, यानी कि एक से कम, यानी कि यहाँ पर फंड ने कम रिस्क के साथ प्रॉफिट काफी जबरदस्त दिया है। जबकि अगर हम खर्चे यानी कि एक्सपेंस रेशियो की भी बात कर लें तो जो भी आप पैसा निवेश करते हैं लमसम एक्सपेंस रेशियो काट कर ही आपको एन ए वी के प्राइस से यूनिट लॉट की जाती है। फंड का एक्सपेंस रेशियो है zero point seven four percent का। दोस्तों एग्जिट लोड यहाँ पर है एक परसेंट। अगर आप तीन सौ पैंसठ दिन से पहले दस परसेंट अपने पैसे रिडीम करते हैं तब, जबकि यहाँ पर टैक्स है दस परसेंट एल टी सी जी। अगर आपको एक लाख से ज्यादा प्रॉफिट एक साल के बाद मिलता है तब, और एक साल से पहले रिटर्न पर पंद्रह परसेंट का टैक्स देना होता है। सतीश चंद्र मिश्रा दो हज़ार इक्कीस से फंड को मैनेज कर रहे हैं। दोस्तों Tata ए एम सी देश की काफी पॉपुलर ए एम सी है। टोटल एसेट के हिसाब से रैंक भी चौदह नंबर पर है। एक लाख साठ हजार करोड़ रुपए से ज्यादा इस फंड का यू एम है और फंड हाउस नाइनटीन नाइंटी फाइव को स्टार्ट हुआ था। तो दोस्तों इस MUTUAL FUND plan के अंदर अगर हम लमसम पैसा निवेश करते हैं और अगर हमारा टारगेट है लॉन्ग टाइम पैसे निवेश करने का, तो अगले बीस साल के अंदर भी यहाँ पर हम सिर्फ ढाई लाख रुपए का निवेश करके अपने एक करोड़ रुपए फंड बनाने के टारगेट को पूरा कर सकते हैं। शॉर्ट टर्म में आपको करेक्शन मिल सकता है, लेकिन लॉन्ग टाइम में आपको Mutual Funds में बेहतरीन ग्रोथ मिल जाती है। इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपका कोई क्वेश्चन होता है तो आप ज़रूर बताइए। अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। धन्यवाद।